दोस्तों, ये शिव खेड़ा की बुक Jeet Aapki का चैप्टर फोर्थ है, जिसका नाम है, वो कौन सी चीज़ है जो हमको सक्सेसफुल होने से पीछे ढकेलती है? तो सबसे पहली चीज़ है डाउट, खुद पर डाउट। डाउट करना पता है क्या चीज़ होती है? जैसे हम एक कार चलाने की कोशिश कर रहे हैं ब्रेक दबा के, तो क्या होगा, जाएँगे हम कहीं नहीं, बस वो कार आवाज़ करती रहेगी, गर्म होके ख़राब हो जाएगी। तो राइटर के हिसाब से ऐसी 20 वजह हैं जो हमें पीछे ढकेलती है, 20 रीज़न। तो शुरू करते हैं। सबसे पहली वजह है खतरे उठाने से बचना। अब खतरे उठाने का ये मतलब नहीं है कि जाके जुआ खेलो, जुआ खेलना तो बेवकूफ़ी है, बल्कि खतरे उठाने का मतलब है अपनी आंखें खुली रख के चलना। जुआ खेलने वाले अंधेरे में तीर चलाते हैं, यहाँ पे आंखें खुली रख के चलने की बात हो रही है। एक बार एक आदमी था, उसने एक किसान से पूछा कि भाई इस साल तुमने गेहूं की फसल बोई है? तो किसान बोला नहीं, मुझे लग रहा है कि इस साल बारिश नहीं होगी। फिर उस आदमी ने पूछा मक्के की, मक्के की फसल बोई है? तो किसान बोला नहीं, मुझे डर लग रहा था कि कीड़े मकोड़े खा जाएंगे उसको। तो आदमी ने पूछा कि आखिर तुमने बोया क्या है? तो किसान बोला कुछ नहीं, मैं कोई खतरा नहीं लेना चाहता। तो इस खतरे की बात हो रही है। ये है पहली वजह, खतरे उठाने से बचना। दूसरी वजह है लगातार कोशिश में कमी। लोगों को प्रॉब्लम्स फेस करने से बेहतर लगता है कि भाग जाएं, चाहे वो शादी से भागना हो, नौकरी से भागना हो, जिम्मेदारी से भागना हो, तो वो लगातार कोशिश नहीं करते। जीतने वाले क्या करते हैं, चोट भी खा लेते हैं लेकिन मैदान नहीं छोड़ते, वो लगातार कोशिश करते रहते हैं। तीसरी वजह है कि हमारी इच्छा जो है वो अभी की अभी फ़ौरन पूरी होनी चाहिए, मतलब रातों रात करोड़पति बनने वाली बात। ये टाइम ऐसा चल रहा है, आज का दौर ऐसा चल रहा है, राइटर बोलते हैं शॉर्टकट वाला। मतलब ये वो लोग हैं जिन्हें अपने जन्मदिन से कोई मतलब नहीं होता, बर्थडे से कोई मतलब नहीं होता, बल्कि बर्थडे में तोहफे क्या क्या मिले उससे मतलब होता है। चौथी वजह है अपनी प्रायोरिटीज़ को गैर ज़रूरी चीज़ों को देना। मतलब ये सबसे बड़ी वजह है। मतलब आप अपनी प्रायोरिटीज़ किस चीज़ को दे रहे हो, बेमतलब की चीज़ को तो नहीं दे रहे हो। एक बार देखो। फोर्थ वजह है शॉर्टकट की तलाश। अब ये शॉर्टकट के लिए तो एक कहानी है, सुनना, गौर से सुनना। एक राजा था, उसने सोचा कि यार मैं क्यों ना हिस्ट्री लिखवाऊं, मैं हिस्ट्री लिखवाता हूं ताकि आने वाली जनरेशन इसको पढ़े और कुछ सीखने को मिले। तो उसने अपने एडवाइज़र्स को बुलाया, सलाहकारों को, और कहा कि अब तक जितनी भी हिस्ट्री की इंफॉर्मेशन तुम कलेक्ट कर सकते हो अब तक की करो। और काफ़ी मेहनत के बाद उसके सलाहकारों ने इंफॉर्मेशन कलेक्ट करके कुछ 10-20 बुक्स बनाई, 10-20 मोटी-मोटी बुक्स उसके पास में लेके आए, हिस्ट्री की तैयार करके किताबें राजा को दी। तो राजा बोला यार ये तो बड़ी भारी है और बहुत ज़्यादा है, तो आने वाली पीढ़ियों को देखकर लगता है ये पढ़ नहीं पाएगी इतनी सारी बुक्स, एक काम करो इनको छोटा करो, ठीक है। तो गए सलाहकार और लाए छोटा करके, सारी बीस किताबों का मटेरियल एक किताब में भर करके लाए, सब कुछ लिख के ले आया उसमें। जब अपने सलाहकारों से बोला, अरे भाई हो, ये किताब भी बहुत मोटी है और थोड़ा इसको छोटा करो। ठीक है साहब। फिर इसके बाद और छोटा करके लाए किताब को। किताब को नहीं, एक चैप्टर में लिख रहा है, सारी की सारी हिस्ट्री एक चैप्टर में लिख रहा है और ला करके राजा साहब को दी। राजा ने देखा, अरे यारों ये चैप्टर भी बहुत बड़ा है, इसको भी छोटा करो। गए भाई सलाहकार, फिर एक सिर्फ एक पन्ने के अंदर पूरी हिस्ट्री लिख रहा है। लेकिन क्या हुआ, ये भी बड़ा लग रहा है, राजा का मुंह उतरा हुआ। तो सलाहकार गए, पन्ने से भी छोटा करके सिर्फ एक लाइन में हिस्ट्री लिख लाए, एक लाइन में पूरी हिस्ट्री। राजा ने उसको देखा, आ, ये ठीक है। और वो लाइन पता है क्या थी? भोजन मुफ्त में नहीं मिलता, खाना फ्री में नहीं मिलता। पूरी हिस्ट्री आ गई इस एक लाइन में। कुछ किए बिना कुछ पा नहीं सकते। जो आसान रास्ता होता है ना, कभी-कभी बहुत मुश्किल हो जाता है। एक बर्ड था, एक पक्षी चिड़िया जैसा, जो जंगल में गा रहा था। तो रास्ते में एक किसान कोई कीड़े का बक्सा लेकर के जा रहा था। चिड़िया गाते गाते रुकी और उस किसान के पास जाके बोली, ये तुम क्या लेके जा रहे हो? चिड़िया ने पूछा, इस बक्से में क्या है? तो किसान बोला, कीड़े हैं, इसके बदले मैं बाजार से पंख लेने जा रहा हूँ। तो चिड़िया बोली, पंख तो मेरे पास भी हैं, मैं अपना एक पंख तोड़ के तुझे दे दूंगी, मुझे क्या है, कीड़ों की तलाश में यहाँ वहाँ जाना नहीं पड़ेगा, तो मुझे कीड़े दे दो। ठीक है। फिर उसके बाद में उसने पंख दे दिया। अब भाई ये पंख देने का सिलसिला रोज़ चलता रहा और एक दिन चिड़िया के सारे पंख खत्म हो गए। वो भद्दी लगने लगी, उसने गाना गाना भी छोड़ दिया। तो आसानी से खाना पाने की तलाश ने उसे कितना मुश्किलों में डाल दिया। छठी वजह है सेल्फिशनेस और ग्रीड, स्वार्थ और लालच। एक बार एक लालची किसान था, उससे कहा गया कि भाई तुझे ज़मीन चाहिए तो ये पूरा तू देख रहा है एरिया, इस पर पूरे दिन में जितनी भी दूर तू चल सकता है चलता जा, ज़मीन तेरी हो जाएगी। लेकिन शर्त यह है कि सूरज डूबने से पहले पहले तेरे को स्टार्टिंग पॉइंट तक वापस आना पड़ेगा। ठीक है, वो चला, सुबह से चला, चलता गया चलता गया, दोपहर हो गई, शाम हो गई, वो चलता गया चलता गया, क्योंकि ज़्यादा जितना ज़्यादा चलूँगा उतना ज़्यादा ज़मीन मिलेगी। लेकिन दिन ढलते ढलते उसको लगने लगा कि अब काफ़ी दूर निकल आया हूँ तो वापस लौटना चाहिए, वापस लौटना मुश्किल हो जाएगा। शर्त याद है कि सूरज डूबने से पहले वहाँ पे पहुँचना पड़ेगा। तो इसने एक फावड़ा गाड़ा कि मैं यहाँ तक आ चुका हूँ और इसके बाद में ये स्टार्टिंग पॉइंट की तरफ बढ़ने लगा। अब पैदल पैदल तो पहुँच नहीं सकता था, तो दौड़ने लगा, दौड़ने लगा, दौड़ने लगा, रुका ही नहीं, दौड़ता ही गया, दौड़ता ही गया। इतना तेज़ दौड़ा कि बहुत बुरी तरह हाँफने लगा, थकने लगा, लेकिन फिर भी स्टार्टिंग पॉइंट तक पहुंचना बहुत ज़रूरी था। आखिर उसकी ग्रीड ने उसे स्टार्टिंग पॉइंट तक पहुंचा दिया। लेकिन जो वो कूद के सूरज डूबने से पहले स्टार्टिंग पॉइंट तक पहुँचा, वहीं उसकी जान निकल, उसके मुँह से खून निकलने लगा और जिस जगह वो गिरा था वहीं पर ज़मीन के उस छोटे से टुकड़े पर उसको दफना दिया गया। तो ये लालच, ये ग्रीड, ये एक वजह है जो हमें पीछे ढकेलती है। अगली वजह है पक्के विश्वास की कमी। पक्का विश्वास न रखने वाले लोग ना तो सड़क के इस किनारे चलते हैं, ना ही सड़क के उस किनारे चलते हैं। वो बीच में चलते हैं ताकि गाड़ी आके उनको उड़ा जाए। हेनरी फोर्ड ने एक बार एक बहुत ही गहरी बात कही थी। वो बोलते थे कि अगर तू सोचता है तू कर सकता है तो भी तू सही है, अगर तू सोचता है तू नहीं कर सकता तो भी तू सही है। अब सोचना इस बात को कि ये बात इतनी गहरी क्यों है। आठवां रीज़न है कुदरत के नियमों को न समझना। कुदरत बार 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 हमें इशारे करती रहती है। जैसे न्यूटन के सर पे सेब गिरने से पहले भी कई बार सेब गिरा था, लेकिन किसी ने ध्यान दिया नहीं दिया, न्यूटन ने दिया। फ्रैंकलिन के संकेत समझने से पहले भी कई बार बिजली कड़की थी, बिजली चमकी थी। कुदरत बार बार इशारे करती है, लेकिन अचानक इशारा समझने वाला ही इशारा समझ सकता है। नाइन्थ रीजन है प्लानिंग बनाने की इच्छा ना होना। लोगों को मूवी देखने, पार्टी करने से इतना टाइम ही नहीं मिलता कि वो प्लानिंग बना सकें। बिना प्लान बनाए चलना जैसे अंधेरे में चलने जैसा है। प्लानिंग की बहुत ज़रूरत होती है। दसवां रीज़न है बहाने बनाना। बहाने बनाना हारने वालों की आदत होती है। वो बोलते हैं कि नसीब में नहीं है, नक्षत्र खराब है, उम्र भी तो नहीं है, अब तो उम्र हो गई, इतनी चालाकी नहीं है मुझमें, विकलांग हूँ, पढ़ा लिखा नहीं हूँ, हैंडसम नहीं हूँ, मेरे जान पहचान के लोग नहीं है ना वहाँ पे, पैसा नहीं है मेरे पास, टाइम नहीं है। तो ये बहुत लंबी लिस्ट है, बताता जाऊँगा तो शाम हो जाएगी। तो बहुत सारे बहाने होते हैं। आपको पता है हिंदुस्तान में बंदर कैसे पकड़े जाते हैं? हिंदुस्तान में बंदर पकड़े जाते हैं, एक बॉक्स रख दिया जाता है, एक बॉक्स जिसमें ऊपर की तरफ एक छोटा सा छेद होता है, जिसमें बंदर अपना हाथ डालता है, उंगलियां डालता है, फिर पूरा हाथ डाल देता है, जिसके अंदर क्या होता है, मूंगफली होती है। अब मूंगफली को वो अपनी मुट्ठी में बंद करता है, लेकिन प्रॉब्लम यहीं पे हो जाती है, वो जो मुट्ठी होती है वो छेद से बाहर नहीं आ सकती, बंद मुट्ठी छेद से बाहर नहीं आ सकती, लेकिन खुला हुआ हाथ तो बाहर निकल सकता है, मुट्ठी नहीं निकलती। अब मुट्ठी में बंद है मूंगफलियाँ, जिसको वो छोड़कर भाग भी नहीं सकता। अगर उसे पकड़ा नहीं जाना तो उसे मूंगफली छोड़नी पड़ेगी, लेकिन वो नहीं छोड़ता और पकड़ा जाता है। तो हम भी उस बंदर से कम नहीं हैं, हमें थोड़ी सी मूंगफली दिखती है बस। ग्यारहवीं वजह है पिछली गलतियों से सीख नहीं लेना। हिस्ट्री इस बात की गवाह है कि जो लोग अपने पिछली गलतियों से सीख नहीं लेते वो लोग खत्म हो जाते हैं। बारहवीं वजह है अपॉर्चुनिटी को ना पहचान पाना। तेरहवीं वजह है डर। डर दो टाइप के होते हैं, एक तो सच्चा वाला डर, अगर बिल्डिंग से गिर जाऊंगा तो जान चली जाएगी, और एक होता है इमेजिनेशन वाला डर, जो खुद ही हम बनाते हैं अपने कल्पना लोक के अंदर। ठीक है। चौदहवीं वजह है अपने टैलेंट का इस्तेमाल ना करना। एक बार एक बूढ़े आदमी से किसी ने पूछा कि आपके हिसाब से ज़िंदगी में सबसे बड़ा बोझ क्या है अंकल? तो बूढ़ा आदमी बोला, कोई बोझ ना होना सबसे बड़ा बोझ है बेटा। पंद्रहवीं वजह है डिसिप्लिन की कमी। खरगोश और कछुए की कहानी तो सुनी होगी, लेकिन उससे सीखने को क्या मिलता है? यही कि बिना सिस्टमेटिक तरीके से कड़ी मेहनत करने से तो बहुत अच्छा है नियम बना के चाहे पाँच मिनट रोज़ की मेहनत करो, लेकिन रोज़ करो। ठीक है? सोलहवीं वजह है खुद की इज्जत ना करना, सेल्फ रिस्पेक्ट की कमी। सत्रहवीं वजह है नॉलेज की कमी। सबसे बड़ा अज्ञानी तो वो होता है जो ये सोचता है कि मैं सबसे बड़ा ज्ञानी हूँ, क्योंकि असल में जो भी ज्ञानी होगा उसे पता होगा कि अगर मुझे सीखना है तो खुद को अज्ञानी समझना पड़ेगा। अठारहवीं वजह है भाग्य, किस्मत पर भरोसा करना। एक आदमी था, उसने एक तेज दौड़ने वाला घोड़ा खरीदा। गौर से सुनना, एक आदमी था जिसने एक तेज दौड़ने वाला घोड़ा खरीदा और उसको घुड़शाला में बंद कर दिया, ठीक है, तबेले में बंद कर दिया। फिर उसके बाद में उस पर एक तख्ती लगा दी, तख्ती पे लिखा हुआ था दुनिया का सबसे तेज दौड़ने वाला घोड़ा। लेकिन उस घोड़े को कभी उसने प्रैक्टिस ही नहीं करवाई, ना कभी उसको ट्रेनिंग दी, ठीक है। और एक दिन उस घोड़े को रेस में उतारा, रेस में उतारा तो वो घोड़ा हार गया, सबसे आखिरी नंबर पर आया, सबसे आखिरी नंबर पर। तो उसने क्या किया, घोड़े के मालिक ने तुरंत घोड़े की तख्ती बदल दी, उस पर लिख दिया एक ऐसा घोड़ा जिसके लिए सबसे तेज दुनिया। क्या समझ में आया? लोग अपने आलसीपन को, ये जो आलसीपन है इसकी वजह से जो प्रैक्टिस नहीं करते, ट्रेनिंग नहीं देते अपने आप को, और जो फेल हो जाते हैं तो उसका सारा दोष देते हैं किसको? किस्मत को। पंद्रह सेकंड के परफॉर्मेंस के लिए, पंद्रह सेकंड के गेम के परफॉर्मेंस के लिए एक गेम का प्लेयर पंद्रह साल तक जो प्रैक्टिस करता है ना, उसके सामने जाकर कभी कहना कि तू किस्मत की वजह से जीता है, वो रख के कान के नीचे बजाएगा एक। जैसे इस बुक के अंदर है कि डॉक्टर अलेक्जेंडर ग्राहम बेल, उनकी बीवी थोड़ा ऊंचा सुनती थी, तो ग्राहम बेल बोले कि मैं एक मशीन बनाऊंगा जिससे ये क्लियर सुन सके। जी तोड़ उन्होंने कोशिश की, जी तोड़ कोशिश की, लेकिन मशीन तो बनी नहीं। लेकिन उन्होंने टेलीफोन बना डाला। अब लोग क्या बोलेंगे, भाई किस्मत है बंदे की। नाइनटीन्थ रीज़न है लक्ष्य ना होना, गोल ना होना, और आखिरी वजह है हिम्मत की कमी, करेज की कमी। सक्सेसफुल होना ये एक रेसिपी है, गौर से सुनना, ये एक रेसिपी है। सक्सेसफुल होना केक बनाने जैसा है। भाई केक बनाने के लिए रेसिपी तो होनी चाहिए ना। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, बाकी नेक्स्ट चैप्टर को हम अगली वीडियो में डिस्कस करेंगे।